शराग चीज ही ऐसी है ना छोड़ी जाए भट्टी ब्रिवरिज की बने हुई शानदार विस्की डबल डॉंकी हर पेग में गठे की दुलत्ती का महकता सरूर एक लिटर की बोतल के साथ दो गिलास और उल्टी करने का लिफाफा मुफ्त पूल इटेंशन और तुम्हें कोई फरक नहीं पड़ा मुझे क्या फरक पड़ने मैं तो धरू हूँ वैसे भी पानी के बगार ही फिता में पूल इटेंशन यार रुलियाराम की बीवी बड़ी तंगा अच्छा एक दिन डॉक्टर क्वास गई बोल डॉक्टर साब को यह पाया बताओ मेरे पती रोज मुझे शिराब पीकर मारते हैं, पीटते हैं, गालिया निकालते हैं वैसे पड़ी साब इस मामले में आपकी बीवी बहुत लगी है वो कैसे? मैंने सुना कि जब आप शिराब पी लेते हैं तो आप उसे बड़े प्यार से बुलाते हैं मेरी बात हो रहा है, द्रसल मुझे दो पैग पीने के बाद वो अपनी बीवी लगती नहीं अच्छा अच्छा तो बात कर लेते हैं किस से? भाबी जी से क्या? यही कि आप जब दो पैग पी लेते हैं तो आप अपनी बीवी को कोई दूसरी और समयने लगते हैं अप रुलियराम की बारे में बतायां हँँ… क्या कह रहा था मैक? हाँ आप कह रहे थे के रूलियराम की बीवी ने डॉक्टर को बताया भी वो उसे शराब पीकर बहुत मारता है पीटता है गालिया निकालता है हाँ तो डॉक्टर का कोई बात नहीं आप ये दवा ले जाए इसे आप चाय में मिलाकर रूलियराम को पिला देना हाँ अधेके बाद उसकी बीवी फिर दॉक्टर को पास पाहुचगी है डॉक्टर साव अपने जो म्मेरे पति लय दाव JIMूह थी थी ना हाँ वो चाय में बिला दी थी हाँ चमी दव तो पिला दी ती तौनों ने शराब्ही झोड़ दी हो धित शराब नहीं जी चाय पीना जोड़ती। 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 और आदमी उसका मुचा रहा हुत outro कम एक है कि मानस जन्म बड़ी मुश्किल से मिलता है इसे शराब के गोधायरी यह अच्छा तुड क्या Bowl का चाहिए का मनुश्या जिवन में तो शराब हुग्छा सकता है क्या हैा आपने कभी सुना है कि चार बिलियां कठी होके राम पीरी हों या कुत्ते सोड़े के साथ विस्की पीरे हो या कुत्ता टोन होकर नाली में पड़ा हो और आदमी उसका मुँ चाट रहा हो पटी साब, वैसे सच बताना जिस तरह से हर चौत्ते दिन आप पी कर गटर में गर जाते हो आपको शरम तो आती होगी शरम आती है, शरम आती क्यों नी अब देखो ना हमारे मुल्क को अजाद हुए 40 साल से उपर होगे और आज तक हमारे मुल्क के गटर निसाफ सुत्रे बन सके देखो ना अगर कोई विदेश का शराबी इन में गिर जाए तो क्या सोचेगा हमारे मुल्क के बारे में यह तो वाकर इंटरनेशनल लेवल पर बेस्ती वाली बात होगी तो आपके हिसाब से गटर्स में क्या क्या सुधार होने जाए देखो जी एक तो गटर्स में मिनी बार्ज जूरी है ताकि अगर शराबी का नशाट उड़ता है तो उसे कम चकम अधिया पाओ अवगारा मिल चके दूसरा गटर्स में म्यूजिक का इंतिजाम होना चाहिए वाँ जैसे पंकर जुदास की गजले मजा लेना है पीने का तो गिर कर गटर्स में पी पाएगा ढूंड़ना कोई तुझे तुछिप कर गटर्स में पी मजा लेना है पीने का पुरी तैंशन दूसरा गटर्स में बहुत ही खराब होई जा रही है सवेर की उल्टिये ने रुक रही है चक्कर आ रहे है सिर पारा पारा हो रहा हा हालत बहुत खराब है बहुत है शराब चीजी ऐसी होती है रुलिया राम जी लगता है कल राथ ज्यादा पेली क्या बताउं डग सब रात बैड कमपनी में फस गया बुरी संगत बुरी संगत बै वो कैसे रात आदमी थे चार तीन तो फिते नहीं थे बोतल थे एक वो एक बोतल सारी के सारी मेरे को खतम करनी पड़ी रही बैड कमपनी पुल टेंशन शराब की पाटी चल भी थी वहाँ शराब कमपड़गी लोग एक पैक के लिए धका मुकी हो रहे थे यानी चीना जबडी शुरू हो गई बहुत बुरी आल थी लेकिन अपना रुलियराम उसके हाथ में एक पैक लाग गया वहाँ वो यक आदमी से पूछता है आप नहीं पीते हैं? जी मैंने पीते हैं बिल्कुल नहीं पीते हैं? बिल्कुल नहीं पीते हैं मैंने तो कभी बच्पन से नहीं पी अच्छा फिर तो कोई खत्रा नहीं है आप ये ग्लास पगड़ी है मैं तसमें बांदू यह शराब चीज ही ऐसी है अगर ज्यादा हो तो लोग जबरदसी लोगों को पिला देते हैं अगर कम हो जाए तो लोग अपने सगे सबंदियों पर विश्वास मी करते अपर इसका सवाद भी तना कडवा है फिर भी लोग इसके तने दिवाने हैं बटी साब इस सवाद तो फिर कडवा है ही है हाँ मुझे सवाद से याद आया था पार्टी जिसके मैं बात कर रहा था वो पर गिर्धारी बेया हुआ था अच्छा वो अपना प्रफेशनल शराभी हाँ उसने एक मोटा सा पैक डाला एकाज से नाग बंद किया हाँ माथे पर आट दस बल डाले अच्छा गडग गया वो मैंने पूछा अगर इसका स्वाद इतने गंदा लगता है कि नाग बंद गरनी पड़ती है तो फिर पीते क के अखाए कौन कहता है मैंने सचा उदर से कोई कह रहा है का सारटा कर देए इनका मज़ा खराब कर देए है तूही यह कोंका ते जिए का है जॉपकर कर शथमेग एक शनाने का अंदाग पिली साथ बाहिई प्ढ़ पोधिते साथ बिक गन गिन के जिसने जाम पिये उसने क् पीना उसी का है जो पीए बे खुदी के साथ बहुत अच्छा शेर है और इसी शेर पर मुझे एक चुटकला याद आगया अच्छे मैनर्स नहीं होते यह पड़े लिखे आदमी को शोबा नहीं देता यह मुझे याद आए गया तो मैं क्या करूं ठीक आप याद आगया तो सुना दो आप कौन सा को बहुत कल्चर आदमी तो कहां से कल्चर आगया भी यह थोड़ा कि तू शिराब के साथ दो शेर सुना लेता तो कल्चर हो गया गिन गिन कि जिसने जाम पीए क्या पीए यह शे यही कि एक पार्टी में एक डॉक्टर साब आए हुए थे हाथ में उनके ग्लास था तीन चार मोटे पैग लगाए हुए अच्या लोगों को समझारे से प्यो मगर लिमिट से शराब उतने प्यो जितनी तुम पचास सको लेकिन डॉक्टर साब लिमिट का पता कैसे चलेगा य यह अपना अपना तरीका होता है मैंने तो कसम खाई है मैं तब तक पीता रहूंगा तब तक पीता रहूंगा जब तक ओ दो वेटर खड़े हैं मुझे चार दिखाई देने शुरू ना हो जाए लेकिन ड़क्ट सासल अमने तो एक ही वेटर खडा अब हम आपके लिए लेकर आए हैं शराबी क्विज बैठीए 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 शराब के बारे में गाना नी गाना क्विज है सिर्फ पार्टिस्पेट करना तो भाई और बैनो हमारी दो टीमे हैं हमेशन की तरह एक बेवकुफों की एक समझदरों की तो सबसे पहले समझदरों के लिए हम उनके लिए क्लिपिंग दिखाएंगे इस क्लिपिंग में दो आद्मी है आप देख रहे हैं और आपने अंदाधा लगाना है कि इन में से सूफी कौन है शराबी कौन है मतलब इं दूनों में से शराब का क्विज है व्याद का ग्वेज है. हाँ बताये? दाड़ी वाला श्राबी है. मैं मत. नहीं आप नहीं, जो टीवी में दाड़ी वाला है. तो उइसे आपने दाड़ी सें दाड़ा लगा लिया कि वो श्राब का शुक्रीन है? ताड़ी सेनी, उसकी टोगरी में सोड़े की बोतले है दाब देनी पड़ेगी आपकी नजरों की, ठीक ही नजरों की बहुत ही बड़ी या आप कहीं भी छिपा हुआ सोड़ा पहचान लेते हैं शराब की शुकीन लगते हैं दूसरा सवाल है बाईचांस, फिर मूर्खों का, मिरा मतलब बेवकुफों का सवाल है एक पीने वाला एक पीने वाला, दूसरे पीने वाले को जबरदस्ति क्यों कहता है, और पियो, और पियो आम तोर पैसा हो था न इसलिए जी ताकि जितना नुक्सान उसकी अपनी सेहत का होता है वो चाहता है भी कम से कम उतना नुक्सान तो दूसरे की सेहत का भी हो बिल्कुल ठीक, फेरी इंटेलिजेंट आंसर शर्मानी चाहिए सामिधारों को वैसे मुझे खुद शर्मारी ऐसा क्विज कंड़क्ट करते हुए सामिधारों के लिए एक और चांस, एक क्लिपिंग है इस क्लिपिंग में आपने ये अंदाजा लगाना है कि इसमें से professional शराबी को हो ना है और non professional शराबी को होना है इन दोनों में से इसमें अनदाजएगी क्या बहता है जी वो दाडी वाला professional शराबी है क्योंके बहतन उसके पास है ये हंसने से बहत не बनती दिमाराग लगाना पड़ता है अजी आप पताई है वो एनक वाला बाबू प्रफेशनल शराबी है वो कैसे हैं? क्योंकि वो शराब के साथ कुछ नहीं खा रहा तो गया होगा? प्रफेशनल शराबी को पता है कुछ भी खाने से शराब पीने की कपेश्टिक कम हो जाती है बहुत ही बड़ी आपने बिल्कुल सही जवाब दिया आपने तो बारी है अब मेरे ख्याल बेवकूफ होगी है सवाल है शराब पीकर लोग अपनी बीवी को क्यों पीटते हैं? दरसल जी पिटाई तो शराबी की अपनी हो रही होती उसे तो सिर्फ शराब पीके लग रहा होता कि मैं अपनी बीवी को मार रहा हूँ वरना अपनी बीवी को मारने की हिम्मत कौन कर सकता है हाँ जवाब दरुस्त है और इसी के साथ बेवकूफों की टीम जीत गई इसी के साथ हमारा कुईज खत्म हुआ नमस्कार बटसर बटसर हमारा ये नाम बाकी कुईज वाले तो इतने नाम देते आपने कुश में ने दिया मैं क्या करूँ हमें अपने कुईज के लिए कोई स्पांसर ही ही मिला सर एजिंट नमर सेवन ने बताया है कि रूलिया नाम गुम नहीं हुआ था बलकि शराब पीके बिस्तर के नीचे सो गया था और मिल गया है सर वेरी गुड वेरी गुड उसकी बीवी बैठी है उसे बता रो ठीक है सर सर बाहर मिस्टर चमनलान बैठे हुएं उन्हें अंदर भेज दो हाँ भेज दे भेज दे भेज दे ठीक है सर नमस्कार सर सर मेरी प्रमोशन के बारे में कुछ पता चला कुछ समय निया रागरी तरक्की क्यों नहीं हो रही हाँ वो हमारे एजेंट नमबर फाइग ने सा पता कर लिया है कि तुम्हारी प्रमोशन क्यों नहीं हो रही क्यों नहीं हो रही सर साथ तरीक को शाम ठीक साथ मजी है तुमने अपने बास को अपने घर में इन्वाइट किया ये सर सुभाव ना मौसम थो ठंडी ठंडी हवा चाल लेती है तुमने अपने बास को चाय पिलाई हाँ चाय ही नहीं पिलाई बलके गुलाग जावन कचारी पकोड़े और ठंडे ठंडे रसकुले भी खिलाए इसलिए डिमोशन होई है इसलिए दिमोशन होई है लेकिन सर मुझे क्या पता था के मेरा बास शराब का शुकी नहीं वो हम पता करवा देंगे हमारी सीक्रड एगंची को सेवा का मौका देंगे सरु हम तो यह भी पता करवा सकते हैं कि आपका बास कौन सी विस्की पीता है सोड़े के साथ पीता है या फानी के साथ काजों के साथ पीता है या प्याजों के साथ लेकिन सर ये पीने पिलाने वालों की कोई ना को निशानी तो होनी चाहिए ना और खासकर उन अफसरों की जिने घर में इन्वाइट करने की ज़ूरत पड़ती आग का मतलब है कि उनके नाम के साथ कोई नो कोई तखलूस रखाऊना जाएगी जी? जैसे शाम सिंग ब्रांडी श्री बी के रम सुरिंदर ठरा मिस मिनागशी जिन श्री विपन स्कॉच मिस्टर आर्ट सी पहनी यह आइडिया मुझे बहुत पसंद आया क्योंकि इससे तो नाम से पता चल जाएगा कि बॉस को क्या अच्छा लगता है भाई साथ अगर हर आदमी को इतनी इस्रानी से पता जल जाए कि उसके बॉस को क्या अच्छा लगता है तो हमारी डिटेक्टिव इजनसी कासे जलेगी गए रुलिया राम यह जो शराव होती है ना बहुत बुली चीज होती है इसे इसे स्लो पोईशन यह आदमी को धीरी धीरे खत्म कर देती है डाक साब फिर तो बड़ी अच्छी चीज है मैं भी धीरे धीरे मरना चाहता हूँ मुझे कोई जल्दी रही है एक जाने माने शरावी जब शरीर छोड़ गए तो उनकी याद में शरावी दोस्तों ने एक शोक सभा का आयोजन किया रुशनलाल जी की जितनी तारीफ की जाए उतनी ही थोड़ी है देसी अंग्रेजी कच्ची पक्की असली नकली हर तरह की शराव हस्ते हस्ते पी जाते थे ठेका खुलते ही आ जाते और ठेका बंद होने तक हर एक का साथ रिवात है फेफरे गलगे जी उनके लेकिन उनने शराव की बेस्ती नहीं होने दी यही का फेफड़े कमजोर थे शराव तो ठीक थी मह माया तो वो कब की त्याग चुके थे बिल्कुत सही कह रहे हो बीवी बच्चों से उने कोई मोह नहीं था और माया माया वो शराव की दुकान पर आके त्याग देते थे शरापी कर नितने ने गटर में गिरते रहते थे लेकिन जब सुमह उड़ते तो नहीं तास्की होती नहीं जोश होता तरह तरह के अक्सीडन भी उनका होस ना पस्त कर सके रोशनलार जी की याद में हम एक चौंक बनवाएंगे जिसमें रोशनलार जी का बुत लगाया जाएगा एक हाथ में बोतल दूसरे हाथ में कुत्ता उनका मूँ चाड़ते होगा इससे उनकी आत्मा को सुकुन मिलेगा और हम सब शरावी भाईयों को उत्सा वाव और रोक और रोक और रोक और रोक वोई वोगा जीन्स बेटाँ आप जड़ उतरेंगे टेस्स करेंगे कि आपने शराप पी है जैनी इसपर सब मैं तो सूफी आदमी हुजी चाय भी नहीं फीता शराव तो बहुत दूर की बात है हवल दर जार सूंग कर देखो मुखला साब इसके मुझे बहुत गंदी बदू आरी है बदू आरी है जाने दो जाने दो साब़ू इसके मुखलाइं बिल्कुल ऐसे कि बदूच और रही है जिसे आपके मुझे आती है कार्दो चलान साले का पी कर गाड़ी चलाते है काहा खोजे काहा जाए समझना आए रमठरा अंगरेजी कुछ मिल जाए मा मा मर गए ला ला लुट गए पाप पस गए पाइडे अहाँ हाई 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 पाइडे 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 पीने वाले सब परिशान है बस में न दिल और जान है काहा दारों ढूने यहाँ गुमें वहाँ गुमें कुछ न सूझे किसको पूछें कहां मा था पटकें बंद थे कौमें बटकें मा म मर गए ओए ला लुट गए ओए पाप पस गए ओए द्राइडे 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 देखी जो हमारी पाचारी बेकरारी ठाकी वर्दी वाला कनूनी रखवाला एक परिश्टा आया कोन में ले जाकर कान में हमारे उसने यू समझाया दीमत लगेगी दुगनी पोलो ठेका मैं खुलवादूं भोतन अठाप हुआ जो मागो दिलवादूं मस्ती में शराबी लगे जुमने खुशियों में नाचने खुदने दारू हाथ लगी ऐसी धुम मची ड्राइडे को डबल रेट पे दारू डबल चड़ाई एसी शामत आई मशना मर गये होए दाइडे ललाल लुट गये होए दाइडे पश गये होए दाइडे बाइडे लाइडे बाइडे अ दा दैमारे नाचन लिटने tagi जनता कभी, आजा को, विकारी को, दप्धर को, रोगी को, खुफी को, शराफी को पुल टेंशन, पुल टेंशन, पुल टेंशन, पुल टेंशन बड़े कभी, छोटे कभी, आजले को, मोटे को, हैरे को, खोटे को, लंबे को honest खखूञ्ह ठूड को... hub Хорошо उे दोड कर fiction! hub fludad कर चायन! fludad कर फडर्बस्फडन! hmm employment